आश्विन मास के कृष्ण पक्ष की एकादशी को इंदिरा एकादशी कहा जाता है। इस साल 2 अक्टूबर को इंदिरा एकादशी मनाई जाएगी। इस दिन भगवान विष्णु की पूजा अर्चना और उपासना की जाती है। कहते हैं कि पितृपक्ष में पड़ने वाली इंदिरा एकादशी का व्रत रखने से पितर प्रसन्न होते हैं और अपने वंशजों को आशीर्वाद देते हैं। इस एकादशी का व्रत रखने से जीवन में आने वाली सभी परेशानियां दूर हो जाती हैं। इस दिन शालिग्राम की पूजा कर व्रत करना चाहिए। पवित्र होकर शालिग्राम को पंचामृत से स्नान कराकर वस्त्र पहनावे, भोग लगावे एवं पूजा आरती करें। पंचामृत वितरण कर शालिग्राम पर तुलसी अवश्य चढ़ानी चाहिए। इस प्रकार जो इस व्रत को करते हैं वे करोड़ पितरों का उद्धार कर स्वयं स्वर्गलोक को जाते हैं। इंदिरा एकादशी की कथा। एक समय राजा इंद्रसेन महिष्मती नगर में राज्य करते थे। उनके माता-पिता दिवंगत हो चुके थे। अचानक एक दिन उन्हें स्वप्न हुआ कि तुम्हारे माता-पिता यमलोक में कष्ट भोग रहे हैं। निद्रा भंग होने पर वे चिंतित हुए कि किस प्रकार इस यातना से पितरों को मुक्त किया जाए। इस विषय पर मंत्री से परामर्श किया। मंत्री ने विद्वानों को बुलाकर पूछने की सलाह दी। राजा ने ऐसा ही किया। सभी ब्राह्मणों के उपस्थित होने पर स्वप्न की बात पेश की गई। ब्राह्मणों ने कहा, राजन, यदि आप सकुटुंब इंदिरा एकादशी का व्रत करें तो आपके पितरों को मुक्ति हो जाएगी। उस दिन आप शालिग्राम की पूजा, तुलसी आदि चढ़ाकर ग्यारह ब्राह्मणों को भोजन कराकर दक्षिणा दें और आशीर्वाद लें। इससे आपके माता-पिता स्वयं ही स्वर्ग में चले जाएंगे। आप रात्रि को मूर्ति के पास ही शयन करना। राजा ने ऐसा ही किया। जब मंदिर में सो रहे थे तभी भगवान के दर्शन हुए और उन्होंने कहा कि हे राजन, इस व्रत के प्रभाव से तेरे सभी पितर स्वर्ग को प्राप्त हो गए हैं। राजा इंद्रसेन भी इस व्रत के प्रभाव से इस लोक में सुख भोग कर अंत में स्वर्ग को गए।
तस्मै वकाराय नमः।